तो आज के इस वीडियो में हम एक साथ दो मूवीज का रिव्यू करेंगे, Sarfira और kakuda. Sarfira movie जो थिएटर में यानी कि सिनेमा में रिलीज हुई है और kakuda जो जी फाइव पर रिलीज हुई है। पहले बात करते हैं Sarfira movie की। जैसा हम सब जानते हैं कि Akshay Kumar की आजकल सिनेमा में हर मूवी फ्लॉप ही हो रही है और इस बीच ये Sarfira movie रिलीज हुई है और नो डाउट मूवी एकदम ही बेस्ट है, लेकिन इस मूवी को लेकर एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम है। मतलब कि वैसे एक तरीके से प्रॉब्लम है तो नहीं, लेकिन ज्यादातर लोगों को लगेगी कि ये एक रीमेक मूवी है। मूवी का रीमेक होना कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन वो मूवी किस मूवी की रीमेक है ये एक बहुत ही बड़ा पॉइंट है। सूर्या की तमिल मूवी सूराराई पोत्रू, जिसे आप में से कई लोग उड़ान नाम से भी जानते होंगे, जिसकी ये Sarfira movie रीमेक है। आप ही एक बार सोचकर देखो कि जो मूवी ऑलरेडी हिंदी में ओटीटी पर अवेलेबल है, मतलब कि उड़ान मूवी जो प्राइम वीडियो पर है, तो उसका रीमेक वर्जन देखने कोई कोई सिनेमा में जाएगा, अपना वो कीमती टाइम और पैसा बर्बाद करेगा। हाँ, माना कि मूवी एकदम ही बेस्ट होगी, क्योंकि इसके ओरिजिनल वर्जन में कुछ तो ऐसी बात होगी ना जिस वजह से उसका ये रीमेक बना है, पर ये वजह उतनी काफी नहीं है मूवी को देखने के लिए, क्योंकि जिन्होंने ऑलरेडी उड़ान मूवी देख के रखी है तो वो तो ये मूवी नहीं देखने वाले। दोनों मूवीज में सब कुछ सेम ही है, मतलब कि स्टोरी और बाकी सब कुछ, लेकिन इसके साथ एक और चीज भी कॉमन है, दोनों मूवीज की डायरेक्टर एक ही है। Sarfira movie का बजट है 80 करोड़, जिसने अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तब तक 9.5 यानी कि करीब 10 करोड़ का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया है, जो कि वैसे देखा जाए तो अच्छी बात है, लेकिन फिर भी इस मूवी को करीब 3 दिन होने को आ गए हैं, तो उस हिसाब से मुश्किल लग रहा है कि ये मूवी कुछ अच्छा खासा बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर पाएगी। और वैसे देखा जाए तो Akshay Kumar की लास्ट जो सारी मूवीज आई हैं तो उनका बजट बहुत ही ज्यादा होता है, उस हिसाब से इसका थोड़ा सा कम है। मूवी में हमें वीर नाम के एक आदमी की कहानी दिखाई है जो एक सस्ता एयरलाइन शुरू करना चाहता है और उसके इस काम के बीच में उसको किन किन प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है वो हमें इस पूरी मूवी में दिखाया है। और जो सारी प्रॉब्लम्स दिखाई हैं वो कोई छोटी मोटी प्रॉब्लम्स नहीं है जो ऐसे ही चुटकी बजाते सॉल्व हो गई, उसमें बहुत ही ज़्यादा टाइम लगता है। ऐसी सारी प्रॉब्लम्स थी जैसे कि फाइनेंशियल और कुछ इलीगल भी मामले थे, तो उनसे निपटना एक आम आदमी के लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। और ये एक रियल स्टोरी से इंस्पायर्ड है, तो असल में भी ऐसा हुआ है। शायद सब कुछ तो वैसा का वैसा ही नहीं हुआ होगा क्योंकि ये एक इंस्पायर्ड स्टोरी है, पर फिर भी जो सब कुछ था उसमें मतलब ऐसे ही कोई आम इंसान होता, वैसे ये आम इंसान नहीं था, लेकिन फिर भी ऑलमोस्ट जो भी होता मोस्ट ऑफ द केस भाई वो इसमें हार ही मान लेता, ऐसी पूरी सिचुएशन थी। मूवी में Akshay Kumar के साथ परेश रावल और राधिका मदान है, और राधिका मदान ने मूवी में Akshay Kumar वीर की वाइफ का रोल प्ले किया है। जो रोल अच्छा था, पसंद आया, एकदम ही कूल था, लेकिन फिर यही ख्याल आता है कि क्या रियल लाइफ में भी ऐसा कोई कैरेक्टर एग्जिस्ट भी करता है।
मे बी, क्योंकि ये बहुत बहुत ज़्यादा रेयर है ऐसा कोई कैरेक्टर असल ज़िंदगी में होना। शायद आप में से अभी कोई ऐसा सोच रहा होगा कि ऐसा तो नहीं है कि ये एकदम ही रेयर कोई कैरेक्टर है, बहुत सारे ऐसे दुनिया में कैरेक्टर होंगे। तो वैसे देखा जाए तो ऐसा है नहीं, क्योंकि दुनिया बहुत ही ज़्यादा बदल गई है और आपको पता ही है कि आजकल सारे लोग कैसे हो गए हैं। तो इसलिए मैंने कहा कि बहुत ही ज़्यादा रेयर कैरेक्टर है। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि कोई होगा ही नहीं, इस वैसे देखे तो बहुत सारे होंगे, पर फिर भी हमारे कितने सारे आसपास लोग हैं उनमें से बहुत ही कम। इस Sarfira movie की आईएमडीबी रेटिंग मतलब कि रिलीज के दो तीन दिन बाद अभी एट पॉइंट सेवन है, जिसको करीब थ्री पॉइंट एट यानी कि करीब चार हज़ार लोगों ने रेटिंग दी है और उस हिसाब से ये रेटिंग बहुत बहुत ज़्यादा अच्छी है। तो मतलब कि जिन लोगों ने देखी है अब तक मूवी, उनको ये मूवी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई है। और मैं इस मूवी को रेटिंग देना चाहूँगा seven point five out of ten. अगर ये मूवी रीमेक नहीं होती तो मैं इस मूवी को थोड़ी और ज़्यादा रेटिंग देता, क्योंकि मूवी तो बेस्ट है, पर मैंने वैसे वो उड़ान मूवी नहीं देखी है, पता नहीं क्यों नहीं देखी है। पर मैं आपको यही कहूँगा कि अगर आप ये Sarfira movie नहीं देखते हो तो उड़ान मूवी को तो जरूर से देखना। मुझे विश्वास है कि वो ओरिजिनल मूवी है तो वो इससे तो बेस्ट ही होगी। अगर आपने उड़ान मूवी देखी है तो आपके लिए इस मूवी में कुछ भी नया होने वाला नहीं है, बस चेहरों के अलावा, मतलब कि इसकी कास्ट। तो अब सीधा आता हूँ मुद्दे पर कि ये मूवी है कैसी, इसको देखना चाहिए या नहीं। तो मूवी एकदम ही बेस्ट है, इसकी स्टोरी अच्छी है, कॉन्सेप्ट तो एकदम ही मस्त ही है, लाजवाब है। पर एक ही चीज है कि इस मूवी पर रीमेक का धब्बा है। अगर आपको इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आपने इसकी जो ओरिजिनल मूवी है उड़ान वो नहीं देखी है, तो इस मूवी को जरूर से सिनेमा में जाकर देखो, आपको ये बहुत ही ज्यादा पसंद आएगी। ये मूवी आपको डिसअपॉइंट नहीं करेगी। मूवी जिस चीज को लेकर बनाई गई है, यानी कि इसका मैसेज जो ये मूवी कहना चाहती है वो भी एकदम बेस्ट है और इस मूवी को आप अपनी फैमिली के साथ भी बिंदास देख सकते हो। तो अब बात करते हैं दूसरी मूवी की, kakuda. Lead actor Ritesh Deshmukh और एक्ट्रेस सोनाक्षी सिन्हा, बाकी और दो तीन लोग भी हैं, मतलब कि साइड कैरेक्टर। ये एक हॉरर कॉमेडी मूवी है जिसमें हमें एक रतोड़ी नामक गांव की कहानी दिखाई है, जिस गांव में हर मंगलवार को सवा सात बजे यानी कि सात पंद्रह पे एक भूत आता है और वो हर घर की दहलीज पर जाता है, जहां पर दो दरवाजे होते हैं, एक बड़ा वाला जो कि मेन दरवाजा है और एक छोटा वाला, जो दरवाजा उस भूत के लिए सवा सात बजे खुला रहना चाहिए। अगर खुला नहीं होगा तो उस घर का एक सदस्य जो तेरह दिन में मर जाएगा। तो अब इस भूत का सामना करने के लिए एक बहुत ही मॉडर्न तांत्रिक आता है। तो अब ये तांत्रिक आगे क्या करता है, उस भूत का क्या होता है, वो आप इस मूवी में ही देखना। मूवी एंटरटेनमेंट के हिसाब से मस्त है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन फिर भी ये एक एवरेज मूवी है जिसे मैं 6.5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग देना चाहूंगा और इसका रन टाइम दो घंटे का है। मूवी का क्लाइमैक्स ठीक ठाक ही था, कुछ ऐसा खास था नहीं, एक एवरेज मूवी है जैसा मैंने आपको पहले ही बताया। अगर आपको हॉरर ड्रामा मूवीज देखना पसंद है तो इस मूवी को देखो, वरना कोई ऐसा रीजन नहीं है, मतलब आप नहीं देखोगे तो भी ऐसा नहीं रहेगा कि आपने कुछ खास मिस कर दिया। कुछ ऐसे हॉरर मतलब चीज है ऐसी अलग जो आपके दिमाग में रह सकती है कि ऐसा कोई kakuda नाम का हॉरर मतलब विलन था, नहीं होस्ट था, भूत था, तो ऐसा आपके दिमाग में रह सकता है। बाकी इतना कुछ खास है नहीं, मूवी एकदम बेकार नहीं है, पर आपके पास अगर कोई पर्सनल रीजन है जैसे कि एक्टर एक्ट्रेस जो स्टोरी है हॉरर ड्रामा वो देखना पसंद है तो उस वजह से देख सकते हो। बाकी आप स्किप कर दोगे कोई प्रॉब्लम नहीं, और अगर देखनी है तो आप इस मूवी को अपनी फैमिली के साथ भी देख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट ऐसी किसी और वीडियो के साथ।